नमस्कार, Step Up में आपका स्वागत है। मैं हूं आकांक्षा। सीजी बोर्ड के रिजल्ट आ चुके हैं और सीबीएसई बोर्ड के रिजल्ट्स आने वाले हैं। तो रिजल्ट्स को किस तरह से हम लेते हैं, उसके सक्सेस को हम स्वीकारते हैं, उसके फेलियर को हम स्वीकार कर निराश हो जाते हैं, तो किस तरह से हमें रिजल्ट्स को लेना चाहिए, इस विषय पर आज हम बात करेंगे। इस विषय पर बात करने के लिए हमारे एक्सपर्ट आ चुके हैं, तो चलिए करते हैं स्वागत सैयद फाजिल सर का। बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार।
Thank you so much.
Sir, सबसे पहला सवाल तो ये कि रिजल्ट्स को हम किस तरह से लें।
गुड. देखिए, व्हाट इज रिजल्ट्स? रिजल्ट्स आपकी सक्सेस या फेलियर को नहीं बतलाता है। It only shows about your input and output. Input या आउटपुट, ये इसको ऐसा मत जोड़िए कि ये फेलियर है या सक्सेस है, नहीं, बिल्कुल नहीं। इनपुट और आउटपुट है। तो जो बच्चों ने, जो बच्चे मान लीजिए कि अच्छा नहीं कर पाए, तो वो उनका इनपुट कम था, वो फेल नहीं है, वो इनपुट कम किए थे।
जी। हम्म।
अगर अगली बार वो आउटपुट ज्यादा करेंगे तो वो कामयाब हो जाएंगे। तो it is not about failures, कोई लेबल मत लगाइए।
जी।
और ये जो इनपुट कम हुआ है या आउटपुट ज्यादा हुआ है, इसका कारण कौन है?
जी। हम्म।
क्या उन्होंने लर्न नहीं कर पाया या उन्हें ठीक से सिखाया नहीं गया? तो ये गलती पठन की, पठन की है कि पढ़ाने की है? तो we have to understand this कि बच्चे ने किस तरह का माइंडसेट पर काम किया या उसका फोकस कहीं और था, वो नहीं कर पाया, तो क्यों, क्यों उसने इनपुट नहीं किया? याद नहीं था या उसको इंटरेस्ट नहीं था या याद नहीं होता था या याद नहीं हुआ या बहुत बाद में पढ़ा, बहुत सारे कारण होंगे।
हम्म।
तो मुझे ये लगता है कि ये जितने बच्चे आज अगर अच्छा नहीं भी किए हैं, कल वो अच्छा कर देंगे।
हम्म।
It is not about success and failure.
Ji, success और फेलियर के बारे में तो आपने बहुत अच्छे से स्पष्ट कर दिया सर, पर इस बार रिजल्ट्स बहुत अच्छे आए हैं, 84% रिजल्ट रहे हैं ट्वेल्थ के और टेंथ में भी बहुत अच्छा रिजल्ट हमें देखने को मिला है। तो जब हम रिजल्ट्स की बात करते हैं ना, तो सबसे पहला सवाल तो मन में ये आता है कि इन रिजल्ट्स को हम स्वीकारें कैसे। जैसे बहुत अच्छे मार्क्स आ गए, तो जब बहुत अच्छे मार्क्स आ जाते हैं तो हम सोचते हैं कि इनको क्या स्कोप मिलना चाहिए, या बहुत अच्छा परसेंटेज आया है तो फिर हम उसे शेप देने की कोशिश करते हैं। ये जो अच्छे परसेंट वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए आपका क्या गाइडलाइन है?
ये जो बहुत अच्छे मार्क्स हैं, ये मार्क्स आपके बोर्ड के हैं और इसी भी अच्छे मार्क्स उनके होंगे जो होम एग्जाम दे रहे होंगे, जो बोर्ड नहीं दे रहे होंगे।
हम्म।
तो जो होम एग्जाम देता है उनके बड़े अच्छे मार्क्स हैं, बोर्ड में थोड़े कम हो जाएंगे। लेकिन यही बच्चा जब आगे जाके कंपटीशन में जाएगा, आप देखेंगे ये मार्क्स काफी कम हो जाएंगे।
हम्म।
तो जो स्कूल के, बोर्ड के या होम एग्जाम के जो रिजल्ट्स के जो स्केलिंग है, उसमें मार्जिन ऑफ एरर बहुत ज्यादा मार्जिन ऑफ एरर है, बहुत ज्यादा मार्जिन ऑफ एरर है।
हम्म। जी।
तो हमें ये देखना है कि एक्चुअल में बच्चे की अंडरस्टैंडिंग कितनी हुई है, लर्निंग कितनी हुई है।
हम्म। हम्म।
जो बच्चा जो अभी मान लीजिए कि ट्वेल्थ में नाइन्टी परसेंट लाया है, क्या वो आईआईटी निकाल पाएगा?
हम्म।
आप ये जरूरी तो बिल्कुल नहीं है। तो कैसे ये वो बच्चा जो उसी कोर्स में, वही सेम कोर्स आएगा आईआईटी में भी, तो वो बच्चा यहाँ पर स्कूल में नाइन्टी परसेंट ले आया और वो आईआईटी नहीं क्लियर कर पाया, वहां पर फोर्टी परसेंट इसका नहीं आया, तो अभी इसको मैं कैसे जस्टिफाई करूं कि ये नाइन्टी परसेंट जो है ये एक्चुअल मार्क्स है।
हम्म। हम्म। जी।
देखिए मार्क्स क्या होता है, टफनेस फैक्टर पर डिपेंड करता है कि टफनेस फैक्टर जितना बढ़ेगा उतना मार्क्स कम हो जाएगा और टफनेस फैक्टर जितना कम होगा उतना मार्क्स बढ़ जाएगा।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम किस लिए मैं कह रहा था कि हम मार्क्स की बात क्यों करें, हम टफनेस फैक्टर की बात करते हैं।
जी।
कितना बच्चे का अंडरस्टैंडिंग क्लियरिटी थी, कितना उसका आईक्यू डेवलप हुआ, उसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुआ, उसका विजन डेवलप हुआ, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट। और ऐसा भी बच्चा होगा इन्हीं में से कोई बच्चा जो बहुत अच्छा नहीं लाया, हो सकता है सिक्सटी सेवेंटी में हो गया, ये आईआईटी क्लियर कर जाएगा।
हम्म। हम्म।
अब उस बच्चे को आप नाइन्टी से कम सोचते होंगे ना, लेकिन वो आईआईटी क्लियर कर जाएगा।
जी सर, लेकिन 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 यहाँ पर एक सवाल है, क्योंकि नंबर से बहुत जगह एंट्री होती है ना सर, बहुत सारी जगहों पे तो ऐसा है कि नंबर के माध्यम से ही लोगों का सिलेक्शन होता है, इसलिए भी तो बच्चे इस बारे में सोचते हैं, काफी चिंतन करते हैं कि मार्क्स बहुत अच्छे आने चाहिए।
क्यों?
तो अब ये जो एंट्री होती है इन सारी जगहों पर, शैक्षणिक संस्थानों में, बहुत सारी जगहों पर तो कम मार्क्स की वजह से उनके रुचिकर विषय भी उन्हें नहीं मिलते हैं, तो वहां पर भी तो थोड़ी दुविधा होती है, इसलिए पेरेंट्स का प्रेशर भी होता है। तो ये जो नंबर का खेल होता है ना, इसके लिए क्या सुझाव है?
<laughs> ये आपने बहुत सही कहा। मैं ये कह रहा हूँ आपसे कि ये जो, ये जो विश्वविद्यालय है उनको चाहिए कि वो अपना एक टेस्ट डिजाइन करें, ये मार्क्स के मतलब, क्योंकि देखिए अलग अलग स्टेट में, जैसे आप ये आगे दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करें तो जैसे बड़े कॉलेजेस हैं तो वहां पर आप ये मार्क्स के आधार पर दे देंगे अगर आप, तो क्या होगा कि कुछ विश्वविद्यालय हैं जो जो आपका एक टेस्ट लेंगे वो बहुत सही कर रहे हैं, लेकिन कुछ जगह पर आपका टेस्ट नहीं होगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो देखिए वो क्या होगा कि पता नहीं वो किस माहौल में वो बच्चा कितना नंबर लाया है, वहां किस तरह से क्या क्या हुआ होगा आपको नहीं पता, हमें भी नहीं पता।
हम्म।
सो दैट मार्क्स कभी भी बच्चे का आईक्यू रिफ्लेक्ट नहीं करता है, कभी भी रिफ्लेक्ट नहीं करता, और वो एक्चुअल आईक्यू रिफ्लेक्ट तो नहीं करता है।
जी।
अब आपने कहा कि जो बच्चे अच्छे नंबर ले आए हैं तो वो अच्छे कॉलेज ढूंढेंगे, डेफिनेटली जो बड़े अच्छे कॉलेज होंगे वो फिर एग्जाम लेंगे आपका, they will again once take exam, तो वो एग्जाम को क्लियर करना पड़ेगा, है ना।
हम्म। हम्म। ji. हम्म।
और वो एग्जाम अगर क्लियर कर पाएंगे तो उसका मतलब ये मार्क्स जो आपके हैं इसको आप जस्टिफाई कर रहे हैं।
हम्म।
अगर आपने बड़े कॉलेज में एंट्रेंस ले लिया तो ये मार्क्स जस्टिफाई होते हैं, अगर नहीं लिया तब भी आप नाइन्टी परसेंट का लेवल तो लगा हुआ है आप पे, लेकिन आपको सोचना है कि यार व्हाट इज दिस, मेरे पे लेवल नाइन्टी परसेंट का लगा and I could not enter D U, तो आपको सोचना पड़ेगा।
जी। जी।
तो ये ना, ये, ये यही कारण है आकांक्षा जी, जो मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई ये बहुत सारे चीजें हैं जो बहुत मिसिंग लिंक है।
जी। जी।
हमें वन एग्जाम पैटर्न करना चाहिए, one nation, one nation, one exams.
बिल्कुल। जी सर, एक सवाल और मन में उठ रहा है, क्या है बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो बिल्कुल एवरेज लाइन या बॉर्डर लाइन पे पास हो रहे हैं। अभी काउंसलिंग में टीचर्स को यही प्रॉब्लम है कि पैंतीस छत्तीस परसेंट में अगर बच्चा पास हुआ, एकदम पासिंग मार्क लेकर आया, अब इस बच्चे को हम कैसे कोई हैवी सब्जेक्ट दे दें या ऐसे कोई सब्जेक्ट जिसमें हमको लगता है उसका एफर्ट बहुत कम लगेगा, लेकिन वो अपने फ्रेंड्स को देखकर उस सब्जेक्ट का चयन कर रहा है, तो उसको कैसे रोका जाए?
अब जो छत्तीस परसेंट आपने बोला, पैंतीस छत्तीस परसेंट, लेकिन मैं ये जानना चाहूंगा कि छत्तीस परसेंट माई देव वो लड़के ने इनपुट नहीं किया था इसलिए छत्तीस परसेंट, तो फिर भी इसके लिए स्कोप है, लेकिन वो पढ़ा था और छत्तीस परसेंट आया, ये डेंजर है, दिस इज डेंजर.
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
जी।
तो व्हाट इज़ इम्पोर्टेंट कि ये जो बच्चा जिसने मेहनत किया था और परसेंट नहीं आया, इसका मतलब ये सब्जेक्ट जो है इसके लिए नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब अब इसके लिए हमें दूसरा विषय ढूंढना पड़ेगा।
हम्म। और हाँ, बिल्कुल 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 सर, कंटिन्यू।
अब दूसरा विषय, हाँ जी जी, दूसरा विषय दूसरा विषय कौन सा होगा?
जी जी। हम्म।
तो इसके लिए हो सकता है कि जो इससे जिसमें जिस विषय में थोड़ा कम आईक्यू का जरूरत हो, इसके मैचिंग करता हुआ आईक्यू का सब्जेक्ट हम देंगे, या फिर इसके इंटरेस्ट का, या फिर कोई प्रैक्टिकल चीजें, कोई टैक्टिकल चीजें, कोई तरह की ट्रेनिंग, कोई तरह का जैसे कि डिप्लोमा वगैरह, तो वो डिप्लोमा को चेस करे।
जी। हम्म। जी।
तो डिप्लोमा क्या होता है, डिप्लोमा में नॉलेज का लेवल उतना नहीं होता, प्रैक्टिकल ज्यादा होगा, तो वहां पर वो लड़का सर्वाइव कर जाएगा।
जी। जी, मतलब स्किल डेवलपमेंट वाले चीजों पर उसका फोकस होना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल
सर कई बार ऐसा होता है ना कि जब कोई बहुत अच्छा अचीव नंबर कर लेता है बच्चा, तो बच्चे को हम क्रेडिट देते हैं, वहां पे पेरेंट्स को नहीं देते। लेकिन बच्चे ने अगर थोड़े भी कम मार्क्स लाए तो सारा दोष हम पेरेंट्स पर थोप देते हैं कि आपने ध्यान नहीं दिया। तो ये जो आ, हम करते हैं ये कितना उचित है आपकी नजर में?
नहीं नहीं, बिल्कुल उचित नहीं है। और ये स्कूल भी होती है, जब बच्चा टॉप किया तो उसकी कहते हैं we are we are we feel proud, हम हैं।
जी।
और जब बच्चा फेल हो गया तो उसके पेरेंट को बुला के बोलते हैं your child is not studying properly. ये सभी लोग करते हैं, ये ब्लेम गेम है, ये ये तो चलता रहता है।
जी। हम्म। <laughs> जी।
But the thing is that कि हमें हमेशा एक्चुअल चीजें जाननी चाहिए कि uh, ये क्या हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ, ये हमें जानना जरूरी है।
हम्म। सर आज की डेट में जो बच्चे इतने प्रैक्टिकल हैं तो आपको लगता है कि वो इतनी सारी चीजों पर सोचते होंगे?
बिल्कुल नहीं, तो आप तो बड़ी अच्छी बात बोली, बच्चे छोड़िए, पेरेंट्स छोड़िए, स्कूल भी तो नहीं सोचती है। क्या हमारी स्कूल ये प्रोग्राम बनाती है कि जो बच्चे 36% आए हैं उसको आप आगे बढ़ा दिए, अपने फिर से किसी साइंस या मैथ्स या आर्ट्स दे दिया, तो वो भी नहीं कर पाएगा ना, वो तो भी नहीं कर पाएगा।
हम्म।
क्या स्कूल के पास कोई ऐसा प्रोग्राम है दूसरा कि इन बच्चों को हम यहाँ से भेज दें कहीं और कोई सर्टिफिकेशन कोर्स में?
हम्म।
वो उनकी हिम्मत नहीं कि वो भेज देंगे, उनका एडमिशन चला जाएगा ना। तो हमारे पास एक one one nation one programme नहीं है, और यही हमारी प्रॉब्लम है कि हमारे पास यहाँ सीबीएसई है, सीजी भी है, आईसीएसई भी है, स्टेट बोर्ड भी है, एकदम कास्ट सिस्टम है ये, अलग अलग कास्ट के तरह है ये। हाँ, हमें लगता है कि हमें ना एक बहुत वृहद रूप से सोचना पड़ेगा, एक बड़ा प्लान करना पड़ेगा, one nation one book one curriculum one course, और अलग अलग आईक्यूज के लिए, अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग अलग संस्थाएं में डेवलप करनी पड़ेगी।
हम्म।
तब ये जो बच, कमजोर बच्चे हैं जो अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, इनके लिए हम कुछ और अच्छा कर पाएंगे, वरना ये बहुत बड़ा करीब थर्टी फोर्टी परसेंट बच्चे होंगे जो नीचे होंगे। ये फोर्टी परसेंट बच्चे को हम अगर स्किल में भेज दें तो फिर ये हमारे नेशन का जीडीपी में ग्रो कर देंगे।
हम्म। अच्छा, अब बात करते हैं उन बच्चों की सर जिन्हें एक चांस मिला, यानी कि सप्लीमेंट्री पे आए हो, जो बच्चे रुक जाते हैं, जिनके पास एक अवसर और है अपनी उस मुसीबत से बाहर निकलने का। तो अब ये जो बच्चे हैं इनके लिए क्या कैरिकुलम होना चाहिए फैकल्टी की तरफ से, पेरेंट्स की तरफ से और आसपास के लोगों की तरफ से क्या ऐसा किया जाए कि ये बच्चे जो है वो अपना एफर्ट और लगाएं और अच्छे मार्क्स लेकर आगे निकल जाएं?
अब आप सोचिए बच्चे का, देखिए ये जो ये जो रिजल्ट हमारे इतना देर से आता है, तो अब ये जो बच्चा था इसको तो नहीं मालूम था कि वो सप्लीमेंट्री होने वाली है, होने वाली नहीं मालूम था।
हम्म।
अगर इसका थोड़ा पहले मालूम हो जाता, या स्कूल अगर एक काम करे, स्कूल पहले स्कैन कर ले कि हाँ ये बच्चे का शायद ठीक नहीं होगा, तो स्कूलों को चाहिए कि वो ये जो दो महीने का टाइम था इसमें प्रोग्राम चलाना था ना, उनके टीचर्स अवेलेबल थे, बच्चे आ जाते, तो अब वो दो महीने अगर बच्चा पढ़ लेता तो अब सप्लीमेंट्री एग्जाम अगस्त में होंगी तो उसको कैरी कर लेता।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आज आप बता रहे हैं और एक महीने के बाद फिर है, फिर वही, फिर बहुत अच्छा नहीं कर पाएगा वो।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि ऐसे बच्चे जो बहुत अच्छा नहीं कर पा रहे थे, आपको मालूम था आपके फाइनल टेस्ट में जो स्कूल ने लिया था उसी वक्त उनके लिए प्रोग्राम बना था समर वेकेशन प्रोग्राम।
हम्म।
तो अगर वोकेशनल ट्रेनिंग समर में अगर वेकेशन प्रोग्राम हम स्कूल में कर देंगे तो उन बच्चों पे वो टीचर वो दो तीन महीना काम कर दिया होता तो अब ये बच्चा सप्लीमेंट्री को अच्छे से करता, क्योंकि सप्लीमेंट्री को अगर अच्छे से नहीं किया, खाली जस्ट पास मार्क लिया, तो अगले क्लास में उसका जो कोर्स होने वाला वो और कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है।
हम्म। हम्म। जी।
तो जो ये क्लास सिक्स में नहीं पढ़ पाया वो कॉम्प्लिकेटेड वाला कोर्स सेवंथ में कैसा पढ़ पाएगा?
हम्म।
अनलेस जब तक आप किसी फंडामेंटल को उसको सेवेंटी परसेंट तक समझ नहीं पाएंगे और उसके एडवांस वर्जन को आप कैसे समझ पाएंगे? अगर आपने खाली फोर्टी परसेंट समझा है तो एडवांस वर्जन तो आप और नहीं समझ पाएंगे। अब ये बच्चे का लाइफ चालू होता है, फेलियर लाइफ, ये हमेशा हर साल फेल होता रहेगा, होता रहेगा, या तो ड्रॉप आउट बनेगा या तो फिर कुछ और करेगा लाइफ में।
हम्म।
जो उसकी, उसकी, उसकी स्कूल तो जाएगा मगर उसके कोई फायदा नहीं होगा उस बच्चे का, उसकी जिंदगी बर्बाद हो रही है।
जी सर, बहुत अच्छे स्टूडेंट्स तो हर एक स्कूल की डिमांड होती है, वो चाहते भी हैं कि उनके अच्छे स्टूडेंट्स आएं, लेकिन एवरेज स्टूडेंट्स का क्या, उनके लिए क्या कोई व्यवस्था होनी चाहिए?
एवरेज स्टूडेंट को हमें समझना पड़ेगा ये एवरेज स्टूडेंट कौन है। देखिए कई बार ऐसा होता है बच्चे का इंटरेस्ट नहीं होता इसलिए नहीं, कुछ बच्चे पढ़ते नहीं है, कुछ बच्चे शरारत करते हैं, कुछ बच्चों का माहौल नहीं है, कुछ बच्चों का इकोनॉमिक सपोर्ट नहीं है, कुछ बच्चे का कहीं और फोकस लग गया है, इसलिए एवरेज है तो ये ठीक हो सकता है।
हम्म। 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 जी।
लेकिन चूंकि सारी मेहनत करने के बाद स्कूल ने पढ़ाया, ट्यूशन भी पढ़ा, मम्मी ने भी पढ़ाया, इसके बाद भी एवरेज है, तो फिर हमें इसको आगे की स्कूल, ये स्कूल नहीं होनी चाहिए मेरे ख्याल से।
हम्म। हम्म। जी।
हम ऐसे बच्चों के लिए कुछ दूसरा काम कर सकते हैं। अगर ऐसे बच्चे आपके चैनल अगर सुन रहे होंगे, ऐसे जो बच्चे फेल हो गए हैं या ऐसे बच्चे सप्लीमेंट्री आई है, हम इनके ब्रेन को एक्टिवेट कर देंगे।
हम्म।
हम इनके ब्रेन पे एक ऐसा नया सॉफ्टवेयर डाल देंगे कि आप देखेंगे कि इनका जो सिस्टम ऑफ लर्निंग है, इनके जो इनोवेशंस है, इनके जो हार्ड डिस्क की जो स्किल्स है वो बदल जाएगी।
हम्म।
जब तक हम इसका हार्डवेयर नहीं बदलेंगे तब तक ये बच्चा कुछ भी अच्छा नहीं कर पाएगा, कोई और भी काम करेगा वो भी अच्छे से नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसकी दक्षता ही नहीं है।
हम्म।
तो उसका हमेशा जो ब्रेन है वो थर्टी परसेंट पे ही काम करेगा, तो वो अगर कुछ और भी करेगा तो वैसा ही करेगा, तो वो फर्नीचर भी खराब बनाएगा, कुछ और करेगा, मोटर मैकेनिक होगा तो मैकेनिक भी अच्छा नहीं होगा।
जी।
वो कहीं और अच्छा।
जी सर, ये भी जानना चाहेंगे, आजकल के बच्चों में एक चाहत सी हो गई है कि उन्हें बाहर जाना है पढ़ने के लिए और उसके लिए दिन रात मेहनत भी करते हैं। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो काफी स्टूडियस होते हैं, काफी मेहनत करते हैं, एफर्ट लगा देते हैं सारा कुछ। तो ऐसे बच्चे जो फॉरेन की तरफ रुख करते हैं या दूसरी बड़े कैंपस की तरफ जाना चाहते हैं, छोटे शहरों से बड़े शहरों की तरफ जाना चाहते हैं, उनके लिए क्या सजेशन?
बड़े कैंपस के अपने नियम हैं, अगर आप उनके उनके एग्जाम को क्लियर करेंगे तो डेफिनेटली आप चले जाएंगे और उसमें कोई डाउट नहीं है। बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा, बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा, क्योंकि वहां पर प्रोफेसर्स बहुत अलग होंगे, उनके एक्सपोजर्स अलग होंगे, वहां पर जो बच्चे आएंगे वो सब एनलाइटेंड माइंड होंगे, तो ये बच्चा बहुत ग्रो कर जाएगा।
हम्म। हम्म। जी।
और कुछ लोग फॉरेन जाएंगे तो बाहर जाएं तब जब आपके जीवन में बाहर आ रहे हो।
हम्म।
ऐसे बहुत से बच्चे मैं जानता हूँ जो इंग्लैंड अमेरिका में पढ़ के आ गए, जो जो मार्केटिंग का कोर्स करके आ गए, सब कुछ करके आ गए, लेकिन यहाँ उनको कोई जॉब अब नहीं मिला क्योंकि वो बस किसी एक यूनिवर्सिटी में चले गए थे और कोर्स करके आ गए, कुछ बड़ा भारी लर्निंग उन्होंने किया नहीं है।
जी।
और उनके फादर का बिजनेस था, वहीं वो बैठ गए। और जो उन्होंने लंदन से पीएचडी करके आई है, डिप्लोमा ये कोर्स लेकर आए, अपने बिजनेस को भी कुछ कर नहीं पाए। उनका फादर जो कि शायद आठवीं पास था, वही बिजनेस को चला रहा है।
हम्म।
दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप कहाँ गए और क्या लर्न किए हो।
हम्म।
कितनी बड़ा विश्वविद्यालय में चले जाएंगे, अगर ये बच्चा गधा यहाँ भी गधा रहेगा और गधा लंदन में भी गधा ही होगा। तो गधे को घोड़ा बनाने वाला विश्वविद्यालय कौन सा है, वो कौन सा फंक्शन है, वो कौन सी एक्टिविटीज हैं, वो कौन सा आयाम है, कौन सा व्यायाम है, वो ढूंढना पड़ेगा।
जी बिल्कुल, और वो ढूंढना ही पड़ेगा। और जब हम स्किल्स की बात करते हैं, लैंग्वेज की बात करते हैं, ये भी बहुत मस्ट हो जाता है सर। जब हम दूसरे शहरों पे जाते हैं या दूसरी जगहों पर, कई बार लोग गिल्टी की वजह से या फिर कम नॉलेज की वजह से भी वो चीज़ सीख नहीं पाते। तो यदि किसी को लगता है कि उसका कैपेसिटी जो है वो दूसरी जगह पर सर्वाइव करने का है, तो उसके क्या तैयारी उसे पहले कर लेनी चाहिए उस यूनिवर्सिटी या उस कैंपस में एंटर करने से पहले?
वेरी नाइस। अगर आप स्कूल पास आउट करके अगर आप कॉलेज की तरफ जा रहे हैं और अगर आप मेट्रो या फॉरेन जा रहे हैं, तो जो लोग मेट्रो जा रहे हैं सबसे पहले तो उनको अपनी कम्युनिकेशन स्किल को बहुत डेवलप करना है, अपनी पर्सनैलिटी डेवलप करना है और कम्युनिकेशन स्किल बहुत ज़्यादा, क्योंकि वो जाएंगे तो बहुत ही रिजेक्टेड आइसोलेटेड पाएंगे कि वहाँ के बच्चे बम्बई, कलकत्ता और ये जो बैंगलोर है, ये पूरा इंग्लिश स्पीकिंग कैंपस होगा, तो वहाँ पर आप बहुत रिजेक्टेड फील करेंगे।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो आपको देख पहला साल तो खाली भाषा ही इंप्रूव करने लग जाएगा, तो पहले साल की पढ़ाई आप खराब करें। और पहला साल का जहाँ पहले सेमेस्टर में बच्चों को बैक लगता है, तो वो बैक क्लियर करने में सेकंड वाला सेमेस्टर में वो खराब हो जाएगा, फिर आपका पूरा कॉन्सेप्ट खराब हो जाता है।
जी। हम्म।
इसलिए बहुत जरूरी है कि बच्चे दो तीन महीने का जो टाइम है इसमें अपनी इंग्लिश, अपनी कम्युनिकेशन, अपनी पर्सनैलिटी, अपना एटीट्यूड, अपना विजन, अपना लर्निंग, अपना कॉन्फिडेंस, अपना लर्निंग स्टाइल, आगे की बुक्स रेफर करे, जाने चीजों को, अपने अपने बारे में जाने, अपनी दक्षता के बारे में जाने, अपने आप को रिफाइंड पॉलिश करे।
हम्म।
इसके अलावा थोड़ा सा कुकिंग भी सीख ले, क्योंकि बाहर फिर खाने की भी दिक्कत आएगी, तो माँ बाप को चाहिए कि उनको थोड़ा बहुत जो हल्का फुल्का खाना वो भी वो भी बनाना सिखा दें, क्योंकि साउथ में फिर उनको उसके हिसाब से खाना नहीं मिलेगा।
जी।
दूसरी बात, जो बच्चे फॉरेन जा रहे हैं वो एक से दो भाषा, जैसे अगर जर्मन या फ्रेंच फ्रेंच या इंग्लिश, ये तीन भाषा बहुत अच्छी से करिए, बहुत अच्छी दक्षता के साथ करिए, क्योंकि वहां जाएंगे तो वहां पर जो आपको एक्सेंट का प्रॉब्लम आएगा, वो एक्सेंट आप समझ नहीं पाएंगे, तो फिर वो आप ज्ञान भी समझ नहीं पाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
हालांकि ज्ञान का भाषा से कोई मतलब नहीं होता चूंकि, लेकिन वो ज्ञान नया है, आपको उसी भाषा में मिलेगा, तो भाषा समझेंगे तब तो आप ज्ञान समझेंगे।
तो वो इसलिए कि बहुत ज़रूरी है कि वो भाषा को समझे, उस कल्चर को समझे। तो जो बच्चे फॉरेन जा रहे हैं तो फॉरेन का जो कल्चर को समझे, वहाँ का पैटर्न समझे, वहाँ के एथिक्स को समझे, वहाँ के वैल्यू को समझे, वहाँ की जो जो वहाँ की लॉ एंड ऑर्डर है उसको समझे, ये सब कुछ पर्सनैलिटी डेवलप करना चाहिए बाहर जाने वालों को।
हम्म। जी सर, स्किल्स और लैंग्वेज तो इम्पोर्टेंट है ही, पर माता पिता की भूमिका और टीचर की भूमिका ये किस तरह से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाती है, आपको क्या लगता है?
बहुत बड़ा रोल निभाएगी। और खासतौर पर माँ बाप को ये तैयारी करना है कि वो जो बच्चा जाएगा बड़े सिटी में या फॉरेन, तो बहुत बड़ा फंड लगेगा, वो फंड कहाँ से आएगा, तो वो फंड की तैयारी करना माँ बाप को।
हम्म।
और याद रखिए, मैं आपके चैनल के माध्यम से यही बोलना चाहूँगा सब लोगों की अपने बच्चों को कभी भी अपने घर के पैसे से कभी मत पढ़ाइए, हमेशा बैंक का पैसा लीजिए, लोन लेके पढ़ाइए। और वो लोन माँ बाप बिल्कुल ना पटाए, वो बच्चा पटाएगा। जिस दिन ऐसा अगर बच्चा एटीट्यूड में आ जाएगा कि जब वो लोन के ऊपर होगा और वो जानता मुझे पटाना है, तो पढ़ाई भी ठीक करेगा और जॉब भी ढूंढेगा और वो अपना लोन पटा देगा और ये इसकी जिंदगी बन जाएगी। तो लोन लेके पढ़िए, घर का पैसा बिल्कुल मत खर्च करिए, लोन लीजिए और बाहर जाइए पढ़ने के लिए।
जी।
माँ बाप को वो करना पड़ेगा, माँ बाप को कुछ वैल्यू सिखाने पड़ेंगे, कल्चर सिखाना पड़ेगा और हमेशा बात करते रहना पड़ेगा, बच्चे के साथ बॉन्डिंग रखनी पड़ेगी, क्योंकि बाहर का माहौल पता नहीं कैसा होगा।
हम्म। जी बिल्कुल सर, स्टेटस सिंबल भी बना लिया है लोगों ने इस तरह के रिजल्ट्स को। उन्हें लगता है कि अगर बच्चे ने अच्छे नंबर लाए हैं तो चलो सारे लोगों से उसे मिलवाया जाए, अगर खराब मार्क्स आए हैं तो फिर वो उसे बैकआउट भी करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि पेरेंट्स को ये लगता है कि हमारे बच्चे ने इतने कम मार्क्स लाए हैं और अगर मैं उसे सोसाइटी पर ले जाऊं या आस पड़ोस में ले जाऊं तो बच्चे के मार्क्स लोग पूछेंगे, वहां पर लोग किस तरह से आकलन करेंगे। तो इस तरह से जब हम स्टेटस सिंबल बनाते हैं स्टूडेंट्स को या बच्चों को, तो उसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है बच्चों पर?
You are killing your child. अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप अपने बच्चे को मार रहे हैं और आपका बच्चा आपसे जुदा हो जाएगा। वो आप उसके पेरेंट, आप उसके पेरेंट की भूमिका में नहीं है, आप बिल्कुल नहीं है। आप तो कॉर्पोरेट की तरह कर रहे हैं कि जो इनपुट देगा वही बड़ा आदमी बनेगा, वही आपका कामयाब होगा। तो बच्चे आपकी प्रॉपर्टी नहीं है, आपका एसेट नहीं है, आपकी कॉर्पोरेट नहीं है, आपकी कंपनी नहीं है कि इनको इनसे इनपुट आउटपुट लें। ऐसा मत करिए, अपने बच्चे को शान से मिलाइए, बताइए इनको कि ना इसका इनपुट कम था इसलिए आउटपुट कम है।
जी।
मत बताइए, परसेंटेज बताने की जरूरत नहीं। माँ बाप और गुरु को छोड़ के किसी को मत बताइए। कोई अगर कोई बच्चा आपका जो चैनल देख रहा है, मैं आपसे यही कहूंगा कि अगर कोई आपसे पूछेगा कि बेटा आपको कितना परसेंट मिला, तो आप यही बोलिए कि जितना बनाया था उतना मिला।
हम्म। बहुत
बिल्कुल जरूरत नहीं है बताने की परसेंटेज, क्योंकि फिर वो ना वो उसको ना ब्रांड कर देंगे और उस बच्चे के कॉन्फिडेंस और एटीट्यूड को बदल जाए, खराब लगेगा उस बच्चे को, उसकी आइडेंटिटी क्राइसिस हो जाएगी, वो बच्चा डिप्रेशन में आ जाएगा।
हम्म।
बिल्कुल मत बाहर मत बताइए, बताइए बाहर में ये इतना ही कि हाँ इसका इनपुट अभी कम था, इनपुट बढ़ेगा तो बढ़ जाएगा, बच्चा तो इंटेलिजेंट है।
जी।
और सही बात यही है कि बच्चे बहुत ज्यादातर टाइम में बच्चे अच्छे ही होते हैं, वो इनपुट कम होता है, और कुछ मत बोलिए।
जी सर, कई बार ना कुछ लोग ही बहुत ज्यादा शरारती होते हैं, उन्हें बड़ा मजा आता है इस तरह के कमेंट्स करने में या इस तरह की चीजों में मजा लेने में, तो ऐसे लोगों के लिए भी आपका कुछ सजेशन हो तो जरूर बताएं।
मैं तो पेरेंट्स से ही बोलूंगा कि जो रिजल्ट आता है बच्चों का तो आपको पता है कि कुछ रिश्तेदार और कुछ आसपास के लोग जरूर मिलने आएंगे, और वो बिल्कुल मिलने नहीं आए आपसे, वो इन्फॉर्मेशन लेने आए कि बच्चे का परसेंट कितना है।
हम्म। हम्म।
मैं आपसे ये कहूंगा कि उनकी परसेंटेज बिल्कुल मत बताइए, क्योंकि आप झूठ बोलेंगे तो वो भी खराब लगेगा। आप बताइए मत परसेंटेज, सिर्फ इतना ही बोलिए कि हाँ पहले से बेहतर है, बस इतना ही बोलिए।
जी।
कुछ परसेंटेज किसी रिश्तेदार को शेयर करने की कोई भी जरूरत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि बच्चे पर इसका बड़ा भारी मनो मनोवैज्ञानिक प्रभाव पड़ता है, आप नहीं जानते इस बात को। तो और रिश्तेदार को क्या जरूरत है परसेंटेज जानने की?
जी। बिल्कुल। और कई बार सर ऐसा भी होता है ना कि बच्चा खुद भी गिल्ट फील कर रहा होता है कि मैंने बहुत अच्छा मेहनत नहीं किया या मेरे बाकी फ्रेंड्स की तरह मेरे मार्क्स नहीं आए, तो बच्चा पहले ही नर्वस होता है और इस तरह के सवाल उसे और ज्यादा नर्वस कर देते हैं। ऐसा होता है नॉर्मली।
बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि बच्चा नर्वस रहता है, उसके अंदर ही बड़ी गिल्ट रहती है। आपको लगता है कि उसको गिल्ट नहीं है, बहुत गिल्ट है, बहुत गिल्ट रहता है। और ये गिल्ट जो हम कल बात कर रहे थे एडिक्शन के बारे में, यही गिल्ट बच्चे को कहीं ना कहीं गलत रास्ते पर ले जाती है, क्योंकि वहां एक लड़का ऐसे मिलता है उसको जो कि उसको ये नहीं पूछता है कितना मार्क है तेरा, वो उसको एक ऐसे राह पर ले जाता है जहां उसका साथ देता है।
जी। हम्म।
उसको पूरी दुनिया में एक ऐसा बच्चा मिलता है जो कि उसको गलत रास्ते पर ले जा रहा है, मगर वो बच्चा उसको इंसल्ट नहीं कर रहा है, उसका साथ है, उसके उसको टॉन्ट नहीं मार रहा है, उसको तंज नहीं मार रहा है।
जी। जी।
और इसी कारण वो बच्चा उस बच्चे के साथ कंफर्टेबल फील करता है और फिर गलत आदतें सीख लेता है, क्योंकि अच्छे बच्चे उसका परसेंटेज पूछते हैं, उसको तांट मार, टॉन्ट मारते हैं।
जी।
मैं सारे माँ बाप से, सारे बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा, आप एक एक ही काम करिए, इस साल जो रिजल्ट आया है आप एक ही काम करिए, किसी से किसी का रिजल्ट मत पूछिए, बस इतना करिए।
जी। जी। बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में शामिल होने के लिए। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि जो भी जानकारी हमारे एक्सपर्ट ने आप तक पहुंचाई है इस पर आप अमल जरूर करेंगे। किसी और विषय के साथ होगी मुलाकात, तब तक कीजिए थोड़ी सी प्रतीक्षा, थोड़ा सा इंतजार। नमस्कार।